Hello everyone, welcome back to this channel. So LeetCode का जो 30 डे JavaScript का जो Challenge था वो उस क्वेश्चन को हम कर रहे थे और उसमें ये क्वेश्चन नंबर 11 है, 11 day. Okay, so let's read this question carefully and let's discuss then. Okay, so <clears throat> basically given a function fn, return a memoized version of that function. Suppose ये फंक्शन है और ये फंक्शन, इस फंक्शन की बात कर रहे हैं, वो फंक्शन एक फंक्शन रिटर्न करेगा जो मेमोइज होगा। और मेमोइज फंक्शन क्या होता है, just read this. A memoized function is a function that will never be called twice with the same input. Instead it will return a cache value. Okay, so basically, uh, अगर डीपी का अंडरस्टैंडिंग है या कभी नाम भी सुनना तो नहीं भी है तो मैं एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जैसे उसमें फैक्टोरियल, फैक्टोरियल और फिबोनाची सीरीज की हम बात करते हैं तो उस केस में जो इनपुट को जो कॉल हो चुका है, सपोज वन सेकेंड, जैसे कि हम लाइक वन प्लस टू, ये दो इनपुट है, उसको अगर सम की बात करिए, दोनों इनपुट है, अगर सम इसका यूज हो गया है तो ये जब दोबारा इस दो इनपुट की ज़रूरत होगा तो हम ये ऐड करने का जो ऑपरेशन वो फिर से नहीं करेंगे, इसको कहीं कैश करके स्टोर करके रखेंगे और उसको डायरेक्ट यूज करेंगे। ये ऑपरेशन इसके लिए जो भी होगा वो नहीं करेंगे। तो बेसिकली मेमोइज फंक्शन का काम यही है कि जो इनपुट है उसके लिए दोबारा सेम चीज़ के लिए ऑपरेशन सेम नहीं करना है, उसको कहीं स्टोर करना है, उसको यूज करना है। तो इसमें यहाँ पे <clears throat> you can assume there are three possible input function. जो एफ एन है ये हो सकता है तीन फंक्शन हो सकता है, सम, फिबोनाची एंड फैक्टोरियल। तो सम अगर सम होगा तो वो एक्सेप्ट करेगा दो इंटीजर एंड रिटर्न करेगा उसका सम। फिबोनाची होगा तो फिबोनाची का प्रॉब्लम अगर की हो तो आइडिया होगा कि अगर लेस देन वन है, लेस देन वन है तो वो वन रिटर्न कर देगा, ठीक है। और उससे, उसके बाद ये दोनों प्रीवियस और उससे भी प्रीवियस दोनों का सम का रिटर्न करेगा। तो ये फिबोनाची सीरीज का ये प्रॉब्लम का स्टेटमेंट है, ठीक है। और वो सम रिटर्न करिए, यानी कि तीसरा फंक्शन भी पहले देख लेते हैं। Factorials accept single integer and return one if this और रिटर्न इतना दिस। ओके, सो बेसिकली <clears throat> बेसिकली ये, हाँ, ये फैक्टोरियल है, तो ये तीनों फंक्शन का एक पैटर्न है जो एक कुछ इनपुट्स ले रहे हैं और आउटपुट रिटर्न कर रहे हैं। उसके अंदर क्या ऑपरेशन हो रहा है डजेंट मैटर, ये हम मुझे वो जानने के कोई जाने कोई जरूरत नहीं, लेकिन ये अंडरस्टैंडिंग के लिए तीन फंक्शन दिया हुआ है तो आप समझ सकते हो।
तो हाँ ओके सो बेसिकली यहाँ पे कुछ एग्जांपल है, उसके आप अंडरस्टैंडिंग कर सकते हो, लेकिन इसका इनपुट आउटपुट में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। बट ये समझना है कि जो एफ एन है वो वो आर्गूमेंट्स लेगा, इनपुट लेगा और वो रिटर्न करेगा रिजल्ट। उसके अंदर ऑपरेशन सम हो रहा है, फैक्टोरियल हो रहा है और फिबोनाची हो रहा है, डजेंट मैटर, ठीक है। तो <clears throat> एक एग्जांपल से समझाना चाहेंगे, यहाँ पे जैसे दो दो इनपुट जा रहा है, ठीक है, एफ एन में, और इसके लिए सम का सम बोल रहा है, तो सम यहाँ पे जस्ट रिटर्न कर, वो वो फंक्शन रिटर्न करेगा सम, बस दैट्स इट, इतना ही काम करना है। और उसका इंटरनल जो इम्प्लीमेंटेशन है उसके हम उसके बारे में मुझे कुछ जानना नहीं, जस्ट अंडरस्टैंडिंग लो। और ये दोबारा जब टू टू जब आ रहा है तो ये चीज़ सेम ही इनपुट है, तो ये सेम इनपुट के लिए ऑपरेशन हमें करना नहीं है, उसको डायरेक्ट वो वैल्यू रिटर्न कर देना है, ठीक है। तो यही यही यहाँ पे, तो यहाँ पे फोर रिटर्न हो रहा है, लेकिन इसके लिए सम जो ऑपरेशन है वो इस केस में नहीं कर रहा होगा, ठीक है। आप ये पढ़ लेना एक बार, ओके। <clears throat> सो इसके लिए हम आ, अगर कोई अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करें तो हम हैश मैप यूज करके हम उसको स्टोर कर सकते हैं, राइट। और की वैल्यू पेयर, हैश मैप क्या होता है, की और वैल्यू पेयर के रूप में स्टोर करता है। उसको स्टोर करेंगे, जब दोबारा यूज होगा, जब दोबारा उसका यूज होगा तो हम डायरेक्ट उस वैल्यू को यूज कर लेंगे, ठीक है, ओके। सो JavaScript में हैश मैप कैसे करते हैं, JavaScript में जो मैप होता है उसका रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, जस्ट काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट होता है, राइट। जैसे JavaScript में एक दूसरा ऑप्शन ये भी है कि की वैल्यू के पेयर में आप ऑब्जेक्ट में भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन अदर लैंग्वेज में नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि JavaScript में भी हम मैप के यूज करके करें, ठीक है। अगर ये ये प्रॉब्लम मीडियम लेवल के थोड़ा डिफिकल्टी लगेगा तो आप ये हिंट्स वगैरह देख लेना, ठीक है। हिंट्स यहाँ पे हम्म, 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 किधर गया भैया हिंट्स, हाँ ये हिंट्स जो थर्ड हिंट्स है ना, इसके बेसिस पे हम काम करने जा रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम एक मैप डिफाइन करेंगे जो इस फंक्शन के बाहर होगा, और ये भी एक क्लोजर का एग्जाम, क्लोजर का ही एक एग्जाम्पल, इस फंक्शन के बाहर होगा तो हम इसको हम डिफाइन कर लेते हैं लाइक मैप, ठीक है, map equal to new map, okay. So basically ये एक काइंड ऑफ कंस्ट्रक्टर होंगे जो ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए यूज होते हैं, ठीक है। तो ये मैप हम डिफाइन कर लिए, इसमें की वैल्यू पेयर के रूप में स्टोर करेंगे, ठीक है, ओके। अब इस इस ये फंक्शन रिटर्न करेगा, इस फंक्शन के अंदर जो भी हमें इम्प्लीमेंटेशन करना है, ठीक है, और एफ एन को यूज करके, तो एफ एन यूज करना है, उसको यूज करके हम इसके अंदर इम्प्लीमेंट करेंगे, ओके। तो बेसिकली हम करेंगे क्या कि ये डिफाइन कर लिए हैं और इसमें हम लाइक जो इनपुट आ रहा है उसको हम वैल्यू और उसके लिए की वो इस तरह से हम स्टोर कर लेंगे ताकि हम उसको दोबारा चेक कर सकें। तो हम let's define constant key equal to जो इनपुट आ रहा है वो काइंड ऑफ इंटीजर होगा, ठीक है। तो हम उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हम उसको जस्ट की के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आर्ग्स डॉट, इसके लिए टू स्ट्रिंग एक मेथड होता है जिससे हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब स्ट्रिंग में कन्वर्ट इसलिए करें कि हम जस्ट इसको हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके इसको एज ए की यूज करूंगा और इसका वैल्यू तो जो आ ए आर उसमें जो आ रहा है वही होगा, ठीक है। आ, ओके ओके ठीक है। तो हम अब हम यहाँ पे कंडीशनल चेक कर सकते हैं ना कि जो की है अगर इस मैप में है, मैप में है कि नहीं, पहले इसके हिसाब से चेक करो। तो इसमें मैप के लिए कुछ कुछ प्री डिफाइंड मेथड्स होते हैं। तो यहाँ JavaScript में यहाँ पे हैश नाम के एक मेथड होता है जो कि की लेगा और उसको चेक करेगा, ठीक है, ठीक है। एम पी डॉट की हैश, ठीक है, ये एक मेथड होता है जो ये चेक करेगा कि की एग्जिस्ट कर रहा है उसमें कि नहीं। अगर ये एग्जिस्ट कर रहा है तो ये कंडीशन ट्रू होगा और ये रिटर्न करेगा जो हमारे पास वैल्यू होगा, क्योंकि जो ऑपरेशन हो गया हो गया होगा तो हम उसको स्टोर कर लिए होंगे, राइट, और उसको जस्ट रिटर्न कर देना है। तो इसमें हम मैप डॉट गेट नाम का मेथड होता है इसमें जो कि की लेगा और उसका वैल्यू रिटर्न कर देगा। ये कंडीशन का ये तो ठीक है। ये कब होगा, जब हमारे पास ऑलरेडी कोई इनपुट चल चुका है तब। अगर फर्स्ट टाइम में आएगा उसको हम एल्स में हैंडल करेंगे। कांस्टेंट कांस्टेंट रिजल्ट में हम स्टोर कर लेंगे। और यहाँ पे क्या है ना, जो फंक्शन है एफ एन, वो एफ एन इनपुट लेगा और वो इनपुट क्या है जो हमें इन मेन फंक्शन में आ रहा है, तो वो ए आर जी एस, ठीक है, ये इनपुट लेगा और, और ये इनपुट लेगा और ये रिटर्न करेगा। और इंटरनल क्या, क्या इंटरनल क्या इम्प्लीमेंटेशन है मुझे उस, उसके में जानने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। ये रिटर्न करेगा जो कि रिजल्ट में आएगा, ठीक है। और रिजल्ट में आ गया, जो भी इसका रिजल्ट आएगा हम उसको सेट मैप में सेट कर लेंगे, क्योंकि ये कंडीशन कब है, जब फर्स्ट टाइम आ रहा है। तो मैप डॉट इसमें एक सेट नाम का मेथड होता है जो की होगा और उसके वैल्यू के जगह पे यहाँ पर रिजल्ट होगा, ठीक। की वैल्यू पेयर के रूप में रिजल्ट स्टोर करता है और फाइनली हम इसको रिटर्न कर देंगे रिजल्ट, ठीक है, क्योंकि हमें जो फर्स्ट टाइम आएगा उस केस में भी रिजल्ट ही यहाँ पे आउटपुट में चाहिए, ठीक है। तो फाइनल रिजल्ट कर, तो ये जब, जब फर्स्ट टाइम आएगा उसके लिए एल्स वाला कंडीशन है, जो अगर पहले से स्टोर है तो उसमें ये इफ में ये चेक करके करेगा, ठीक है। और मेरे हिसाब से ये प्रॉब्लम हो चुका है। लेट्स रन इट।
और समथिंग एरर लाइन सोल्यूशन, एक सेकेंड, ये इसका एल्स है, ठीक है, ये इसका क्लोजिंग है और इसका क्लोजिंग कहाँ गया, इसका क्लोजिंग है और इसका क्लोजिंग कहाँ गया, एक करली ब्रैकेट मिसिंग है हेयर, लेट दिस वन। अब, अब दैट्स लेट्स रन इट। ये बेसिकली मीडियम लेवल का प्रॉब्लम है, थोड़ा टाइम लग सकता है। ओके, सो ये तीनों टेस्ट के पास हो चुका है, तो लेट्स सबमिट इट। ओके, सो ये सबमिट हो चुका है एंड, uh, ये इसका परफॉर्मेंस है, ठीक है। तो बेसिकली ये मीडियम लेवल का प्रॉब्लम था, मैंने मैप यूज किया है। दूसरा अप्रोच ये भी है कि हम ऑब्जेक्ट यूज कर सकते हैं अगर JavaScript में कर रहे हैं, दूसरा लैंग्वेज में ये ऑप्शन नहीं है, लेकिन इसलिए मैं मैप यूज किया कि दूसरे लैंग्वेज से भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। ओके, बट यहाँ पे तो सिर्फ टाइप स्क्रिप्ट और यही है, ठीक है। तो thank you and, uh, if you have doubt you can comment here and, uh, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।